Home made mawa बन के रेडी हुआ है और ये देखो बिल्कुल मार्केट के जैसा लग रहा है। मार्केट में जो मावा मिलता है सेम वैसा ही है, बल्कि उससे भी और ज़्यादा टेस्टी और अच्छा है। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक छोटा सा पेन लिया है और अब मैं यहाँ पर एक कटोरी भरकर मिल्क मावा पाउडर ले रही हूँ इस तरह से। अभी मैंने इसे गैस पर नहीं रखा है, ये सिर्फ स्टैंड पर ही मैंने इसे रखा है। मैं आपको बताती हूँ मैंने कौन सा वाला मिल्क पाउडर यूज़ किया है। ये इस तरह का पैकेट मिलता है मार्केट में, मिल्क मावा पाउडर जिसे बोलते हैं, मिल्क पाउडर भी, मिल्क पाउडर के नाम से भी जो आता है। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी मावा पाउडर लिया है और आधी कटोरी में दूध यूज़ कर रही हूँ। तो ये मेज़रमेंट थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा आपको। एक कटोरी मिल्क पाउडर है और आधी कटोरी दूध है। और यहाँ पर मैं छोटी चम्मच से डेढ़ छोटी चम्मच घी यूज़ कर रही हूँ, ज़्यादा घी यूज़ नहीं करना है। ये इस तरह से डेढ़ चम्मच काफ़ी है और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अभी इसे गैस पर नहीं रखना है, स्टैंड पर ही रखेंगे और पहले सबको अच्छे से धीरे धीरे चलाकर इस तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखो इस तरह से धीरे धीरे करके आपको मिक्स कर लेना है। गैस पर अभी बिल्कुल भी नहीं रखेंगे, सिर्फ स्टैंड पर रखकर इसे सबको अच्छे से एक बार चला लेंगे और मिक्स कर लेंगे। ये प्रोसेस में आपको कम से कम सात से आठ मिनट लगेंगे, तो आपको काफ़ी पेशेंट रखना पड़ेगा। तो ये मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया था, सभी को अच्छे से चला लिया था और ये मिक्स करने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा। ये देखो इस तरह से हो जाएगा। अब मैं इसे गैस पर रखूँगी। तो मैंने जो गैस का फ्लेम है वो मीडियम ही रखा है, तो आप भी ट्राई करना कि मीडियम ही रखें, हाई फ्लेम पे ना रखें। ये भी देखो इस कुछ इस तरह से थिक है, ये काफ़ी ज़्यादा थिक है। तो ये जैसे जैसे गर्म होता जाएगा ये पिघलता जाएगा। ये देखो इस तरह से। तो आपको इसे कंटिन्यूस चलाते रहना है और ये प्रोसेस आपका कम से कम सात से आठ मिनट का रहेगा। तो इस तरह से आपको कंटिन्यूस इसे चलाते रहना है। ये देखो पहले ही काफ़ी थिक था और अभी काफ़ी नरम होता जा रहा है, तो ये आगे और भी नरम होगा। तो आपको इसी तरह से इसे कंटिन्यूस चलाते रहना है। ये देखो इस तरह से चलाते रहेंगे और ये काफ़ी अच्छे से काफ़ी अच्छे से नरम हो रहा है। ये देखो, तो आपको कंटिन्यूस इसे चलाते रहना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें, मुश्किल से सात से आठ मिनट में बनकर रेडी हो जाता है। ये देखो काफ़ी अच्छे से ये नरम हो चुका है। अभी ये और भी ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। ये देखो, तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा। ये देखो इस तरह से लिक्विड फॉर्म में आया है, ये अभी और भी ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में आएगा। तो आप इसे कंटिन्यूस इस तरह से चलाते रहिए। ये देखिए, तो ये जो लिक्विड फॉर्म में आया है ये सात आठ मिनट तक मैंने इसे कंटिन्यूस चलाया था, उसके बाद ऐसा हुआ है।
तो बस ये ऑलमोस्ट बन के रेडी हो गया है। अब आप एक दो मिनट और गैस चला लीजिए। एक दो मिनट और अच्छे से इस तरह से चला लेंगे और फिर गैस को बंद कर देंगे। तो मैंने गैस को बंद कर दिया था, इसे साइड में रख दिया था रेस्ट करने के लिए। तो ये पंद्रह मिनट के बाद ये देखो इस तरह से सेट हो चुका है। ये देखो एकदम परफेक्ट बन के रेडी हुआ है और ये बहुत टेस्टी लगता है। इसके गुलाब जामुन बनाओ, मिठाई बनाओ, हलवा हलवे के अंदर डालो, कुछ भी बनाइए आप, बहुत अच्छा लगता है। तो आप बनाइए और अच्छी अच्छी मिठाइयाँ बनाइए। ये देखो इस तरह से बन के रेडी हो जाएगा। एक बार आप बना के इसे ज़रूर ट्राई करना और थैंक यू फॉर वॉचिंग।